Hi guys, my name is Nitish and you welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में भी हम लोग अपना Deep Learning प्लेलिस्ट कंटिन्यू करेंगे। हमने Transformers पढ़ना स्टार्ट कर दिया है। मैंने अभी तक दो वीडियोस डाले हैं। आ, जो पहला वीडियो था वो था इंट्रोडक्शन ऑफ Transformers के ऊपर, और सेकंड वीडियो में हमने SelfAttention पढ़ना स्टार्ट किया था। लास्ट वीडियो में हमने व्हाट इज़ SelfAttention बहुत डिटेल में कवर किया था। सो, आज का जो वीडियो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, like it's absolutely critical, because आज की वीडियो में ही हम लोग एग्जैक्टली समझने की कोशिश करेंगे कि SelfAttention काम कैसे करता है। अब अगर मैं आपको थोड़ा मोटिवेट करना चाहूँ कि आपको ये वीडियो क्यों पूरा देखना चाहिए, तो I would just say one thing. I am pretty sure आप अवेयर हो आज की डेट में मार्केट में GENAI बोल के एक नई टेक्नोलॉजी पेनिट्रेट कर गई है, जनरेटिव एआई। और मोस्ट लाइकली अगर आपने कोई इंटरव्यू दिया होगा रिसेंटली तो आपसे भी शायद उसके अराउंड क्वेश्चंस पूछे गए होंगे। और इंडस्ट्री में क्लियरली एक सर्ज ऑफ डिमांड आई है जनरेटिव एआई के आसपास। और अगर मैं आपसे पूछूं कि जनरेटिव एआई जो पूरा का पूरा ये टेक्नोलॉजी है तो उसके सेंटर पे क्या आता है, तो आई एम श्योर आपको पता होना चाहिए कि it's transformer architecture. Transformer architecture के इर्द गिर्द ये पूरा का पूरा टेक्नोलॉजी बढ़ रहा है, इम्प्रूव कर रहा है। और अगर मैं आपसे पूछूं कि Transformers आर्किटेक्चर के सेंटर पे क्या आता है, तो उसका आंसर है SelfAttention. So that is why ये जो वीडियो है ये बहुत क्रिटिकल है। अगर आप जनरेटिव एआई सीखना चाहते हो तो उसकी शुरुआत इस वीडियो से होगी। तो ये वीडियो इतना इंपॉर्टेंट है कि मैंने भी इसमें बहुत जान लगाई है इस वीडियो को बनाने में। जनरली मुझे एक वीडियो बनाने में दो से तीन दिन लगते हैं, बट ये पर्टिकुलर वीडियो को शूट करने में, बनाने में, रिसर्च करने में मुझे फोर्टीन डेज़ लगे। और मुझे लगता है इतनी मेहनत मैंने इस चैनल पे कभी भी कोई और वीडियो बनाने में नहीं की है। So in that sense this video is very special because मैंने कोशिश की है इस वीडियो में आपको SelfAttention इस तरीके से समझाने की कि आपको ऐसा लगने लगे कि आपने इन्वेंट किया है SelfAttention को। तो बहुत लेवल ऑफ सिंप्लीफिकेशन है और मुझे लगता है कि मेरे लिए uh, ये वीडियो सक्सेसफुल तब होगा जब वीडियो के एंड में आप मुझसे ये बोलो कि पता नहीं सर आपको चौदह दिन क्यों लगे, टॉपिक तो बहुत सिंपल था। तो अगर आपको उतना सिंपल लग गया वीडियो वीडियो ख़त्म होने के बाद, तो फिर मेरा काम हो गया। तो I am really excited to see आपका रिस्पॉन्स कैसा है ये वीडियो देखने के बाद। Let's start the video.
So video को शुरू करने के पहले एक बार एक क्विक Revision ले लेते हैं कि हमने लास्ट वीडियो में क्या डिस्कस किया था। लास्ट वीडियो का टॉपिक था व्हाट इज SelfAttention. तो वहाँ पे हमने सबसे पहले ये डिस्कस किया था कि कोई भी NLP एप्लीकेशन आपको बनाना हो उसके लिए सबसे इम्पॉर्टेंट ये होता है कि आप मशीन्स को समझा पाओ कि वर्ड्स को नंबर्स के फॉर्म में कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और यहीं पर अलग-अलग टेक्निक्स पिक्चर में आती हैं, जैसे कि one hot encoding, bag of words, और फिर फाइनली हमने पढ़ा था एम्बेडिंग्स के बारे में, वर्ड एम्बेडिंग्स के बारे में, और हमने वहाँ पे डिस्कस किया था कि वर्ड एम्बेडिंग्स बहुत खास हैं बिकॉज वो वर्ड्स का जो सेमेंटिक मीनिंग होता है उसको नंबर में कन्वर्ट कर पाती हैं, and that is the best part about word embeddings. But फिर आगे हमें डिस्कशन करके ये समझ में आया कि हालाँकि एम्बेडिंग्स बहुत काम की होती हैं, बट उनके साथ एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये है कि वो स्टैटिक होती हैं। इसका मतलब ये हुआ कि एक बार अगर आपने ट्रेन कर लिया वर्ड एम्बेडिंग्स को, अब आप उसको बार-बार जब यूज करोगे तो आप सेम ही एम्बेडिंग्स को बार-बार हर जगह यूज करोगे। अब प्रॉब्लम क्या है कि मान लो आपके पास दो सेंटेंसेस हैं, एक है money bank, I know it's not a complete sentence but just point prove करने के लिए लिखा है, और दूसरा सेंटेंस है रिवर बैंक। इन दोनों जगहों पे बैंक वर्ड यूज हुआ है और अलग कॉन्टेक्स्ट में यूज हुआ है। यहाँ पर बैंक का मतलब है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और यहाँ पे बैंक का मतलब है एक जगह, नदी का किनारा। बट सिंस हम वर्ड एम्बेडिंग्स यूज कर रहे हैं तो दोनों जगहों पे जो एम्बेडिंग्स यूज होगा बैंक का वो एग्जैक्टली सेम होगा, और फिर ये गड़बड़ है, this can not be a good starting point. तो फिर इसी को सॉल्व करने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए है कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स। कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स का मतलब क्या है कि ये embeddings first of all dynamic होनी चाहिए और कॉन्टेक्स्ट के हिसाब से चेंज होना चाहिए। मतलब अगर ये बैंक मनी के कॉन्टेक्स्ट में आ रहा है तो ये एम्बेडिंग्स में कुछ और नंबर होना चाहिए, और अगर बैंक के सा-, रिवर के साथ आ रहा है तो ये एम्बेडिंग्स कुछ और होनी चाहिए, डायनामिकली चेंज हो जानी चाहिए। और यहीं पर फिर हमने डिस्कस किया था कि SelfAttention एक्चुअली इस प्रॉब्लम को सॉल्व करता है, because self attention is a way to convert static embeddings into dynamic contextual embeddings. ठीक है, और ये फ्लो डायग्राम आपको काफी क्लियर पिक्चर दे देगा। सो मान लो आपके पास ये सेंटेंस है, ह्यूमंस लव स्मार्टफोन्स। तो स्मा-, SelfAttention कैसे काम करता है कि सबसे पहले आप इन वर्ड्स का स्टैटिक एम्बेडिंग्स निकालते हो, ठीक है, किसी भी वर्ड एम्बेडिंग टेक्निक से आप वर्ड टू वेक यूज कर सकते हो, ग्लव यूज कर सकते हो, जो भी है। और फिर हर एम्बेडिंग को आप SelfAttention ब्लॉक में भेजते हो, और ये SelfAttention ब्लॉक क्या करता है, अंदर ही अंदर कुछ कैलकुलेशंस करता है जो हमने डिस्कस नहीं किया था, और उन कैलकुलेशंस के बेसिस पे for every static word embedding it generates a dynamic contextual embedding. So यहाँ से अगर आपने E1 भेजा, E2 भेजा, E3 भेजा, यहाँ पे आपको Y1, Y2, Y3 मिलेगा। And the best part about these contextual embeddings is कि ये समझते हैं कि ये करंट वर्ड किस कॉन्टेक्स्ट में यूज हो रहा है। तो यही हमारा समरी है पिछले वीडियो का, ठीक है। अब हमारा इस वीडियो का गोल क्या है कि हमें समझना है कि इस येलो बॉक्स में क्या चल रहा है, यहाँ पे क्या कैलकुलेशंस हो रही हैं कि आप इन स्टैटिक एम्बेडिंग्स को कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग में कन्वर्ट कर पा रहे हो। वही हमारा इस वीडियो का गोल है। तो चलो गाइज, अब हम लोग स्क्रैच से समझने की कोशिश करते हैं कि SelfAttention काम कैसे करता है। मेरा मानना है कि कभी किसी चीज़ को समझना है ना तो फर्स्ट प्रिंसिपल से समझना चाहिए। आपको इस तरीके से उस चीज़ को समझने की कोशिश करनी चाहिए जैसे आप उस चीज़ को इन्वेंट कर रहे हो, क्रिएट कर रहे हो। तो हम भी वही अप्रोच रखेंगे। हम SelfAttention काम कैसे करता है ये सीखने के लिए, ये समझने के लिए इस तरीके से अप्रोच करेंगे एज इफ हम पहली बार SelfAttention को क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। तो देखो, हमारे सामने एक चैलेंज है। ये दो सेंटेंसेस हैं, money bank grows and river bank flows. I know कोई मीनिंग नहीं है इन सेंटेंसेस का, आ, अच्छा लग रहा है, बस राइम कर रहा है <laughs> बट जो भी है, ये दो सेंटेंसेस हैं और हमारा प्रॉब्लम ये है कि इन दोनों सेंटेंसेस में बैंक जो वर्ड है ये भले ही सेम वर्ड है बट अलग कॉन्टेक्स्ट में यूज हो रहा है। यहाँ पर बैंक यूज हो रहा है मनी के कॉन्टेक्स्ट में और यहाँ पे बैंक यूज हो रहा है रिवर के कॉन्टेक्स्ट में। तो इन दोनों का मीनिंग सेम नहीं है। बट अनफॉर्चुनेटली अगर हम यहाँ पर वर्ड एम्बेडिंग्स यूज करेंगे तो दोनों का मीनिंग सेम हो जाएगा और फिर आगे आप कोई भी NLP टास्क परफॉर्म करोगे रिजल्ट आपको सही नहीं मिलेगा। We need to change bank का meaning here based on the context around the word, ठीक है। तो व्हाट इफ मैं थोड़ा सा दिमाग लगाऊं और मैं ये बोलूं कि मैं बैंक को बैंक की तरह नहीं लिखूंगा, बैंक को मैं इस तरीके से लिखूंगा कि बैंक मिलकर बना है थोड़ा बहुत मनी से, थोड़ा बहुत बैंक से और थोड़ा बहुत ग्रोस से।
ठीक है, मतलब बैंक का मतलब सिर्फ बैंक नहीं है, बैंक का मतलब है पॉइंट थ्री टाइम्स मनी का जो मतलब है, पॉइंट सेवन टाइम्स बैंक का जो मतलब है, और पॉइंट वन टाइम्स ग्रोस का जो मतलब है। सिमिलरली यहाँ पर भी मैं बैंक को बैंक ना लिख के लिख दूंगा कि बैंक है point five river, point four bank और पॉइंट वन फ्लोज। तो ऑटोमेटिकली यू कैन सी कि यहाँ पे जो बैंक का मीनिंग अब निकल के आ रहा है वर्सेस यहाँ पे जो बैंक का मीनिंग निकल के आ रहा है, फर्स्ट ऑफ ऑल वो डिफरेंट हो गया। नॉट ओनली दैट, अब वो कॉन्टेक्स्ट पे भी डिपेंड कर रहा है। मतलब बैंक का मीनिंग मनी पे डिपेंड कर रहा है और ग्रोस पे डिपेंड कर रहा है, जो कि उसका कॉन्टेक्स्ट है, क्योंकि बैंक यहाँ पे मनी और ग्रोस के साथ आया। सिमिलरली बैंक यहाँ पर जो है वो रिवर और फ्लोज के साथ आया, तो अब उसके कॉन्टेक्स्ट में हम रिवर को भी यूज कर रहे हैं और फ्लोज को भी यूज कर रहे हैं। सो इन जनरल मैंने ये दिमाग लगाया कि व्हाट इफ मैं अभी तक हर वर्ड को जिस तरीके से रिप्रेजेंट कर रहा हूं उसके बदले मैं चीजों को इस तरीके से रिप्रेजेंट करूं। आई होप आपको ये पूरी चीज दिखाई दे रही है। सो ये है पहला सेंटेंस मनी बैंक ग्रोस, और ये है दूसरा sentence river bank flows. And you can see मैंने पहले सेंटेंस के हर वर्ड को बाकी के सारे वर्ड्स के फॉर्म में रिप्रेजेंट कर दिया है। And same with sentence two, यहाँ पे भी रिवर को रिवर बैंक फ्लोज के टर्म्स में रिप्रेजेंट कर दिया, बैंक को रिवर बैंक फ्लोज के टर्म्स में रिप्रेजेंट कर दिया, and same with the third word. So इससे फायदा ये हुआ कि अगर आप अब बैंक के ऊपर फोकस करो, अगर आप बैंक के ऊपर फोकस करो दोनों सेंटेंसेस में, तो भले ही एल एच एस सेम है बट जो आर एच एस है वो दोनों जगह अब अलग हो गया। एंड व्हाट इफ मैं ये सिंपल सा, सिंपल सा आइडिया यूज करूं, बस इसको थोड़ा सा मुझे अपने हिसाब से ढालना पड़ेगा। जैसे कि एक छोटा सा चेंज मुझे सबसे पहले क्या करना पड़ेगा कि मैं इस तरीके से वर्ड्स के टर्म्स में बात नहीं कर सकता, बिकॉज मशीन्स ये वर्ड्स नहीं समझेंगी। मुझे इंस्टेड किसके टर्म्स में बात करना चाहिए, वर्ड्स को रिप्रेजेंट करने का क्या तरीका है, वर्ड एम्बेडिंग्स। तो हम क्या करेंगे कि ये जो पूरा सिक्स इक्वेशंस मैंने लिखी हैं, इनको rather than in terms of words I can write them in terms of word embeddings. So I can easily write कि embedding of money in fact the new embedding of money will be equal to 0.7 times, इस इक्वेशन पे फोकस करना, embedding of money plus 0.2 times embedding of bank plus 0.1 times embedding of gross, where all of these are vectors, n dimensional vectors. ठीक है, और 3 n dimensional vectors का जब आप वेटेड सम करोगे तो ये जो वेक्टर निकल के आएगा ये भी n dimensional ही होगा। ठीक है, and same I can do with the other two words. So bank का जो नया एम्बेडिंग होगा उसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे, एंड ग्रोस का जो नया एम्बेडिंग होगा उसको हम ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे। And this is the mathematical form. बस एक चीज शायद अभी तक आपको क्लियर नहीं हुई होगी कि ये नंबर क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये सारे जो नंबर्स हैं ये क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो बहुत आसान है इसको समझना। हम क्या कह रहे हैं कि मनी का जो नया वर्ड एम्बेडिंग है वो 0.7 टाइम्स मनी के पुराने एम्बेडिंग से बना है, प्लस 0.2 टाइम्स बैंक के पुराने एम्बेडिंग से बना है, और 0.1 टाइम्स ग्रोस के पुराने एम्बेडिंग से बना है। यही तो मतलब है। तो इन अ वे आप ये बोल सकते हो कि ये जो नंबर्स है ना, ये एक्चुअली सिमिलैरिटी रिप्रेजेंट कर रहे हैं। They are representing similarity. Similarity between what? Similarity between word embeddings. So ये जो 0.7 है ये एक्चुअली सिमिलैरिटी है बिटवीन मनी का एम्बेडिंग एंड मनी का एम्बेडिंग। ये जो 0.2 है ये सिमिलैरिटी है बिटवीन मनी का एम्बेडिंग एंड बैंक का एम्बेडिंग। ये जो 0.1 है ये सिमिलैरिटी है बिटवीन मनी का एम्बेडिंग एंड ग्रोस का एम्बेडिंग। सिमिलरली ये जो 0.1 है ये रिप्रेजेंट कर रहा है सिमिलैरिटी बिटवीन ग्रोस का एम्बेडिंग एंड मनी का एम्बेडिंग। आई होप आपको समझ में आ रहा है। एंड एसेंशियली ये सारे के सारे एम्बेडिंग्स हैं क्या? These are vectors in high dimensional spaces. तो दो वेक्टर्स के बीच का मुझे अगर सिमिलैरिटी कैलकुलेट करना है तो कैसे कर सकता हूं मैं? आई गेस आपको पता है there are multiple ways to do it, but one of the easiest one is to calculate the dot product.
दो वेक्टर्स के बीच में अगर आप डॉट प्रोडक्ट कैलकुलेट कर दो तो इन अ वे वो सिमिलैरिटी बताता है। एक एग्जांपल से मैं आपको समझाता हूँ। मान लो आपके पास तीन वेक्टर्स हैं, ये है सिक्स कॉमा वन, ये है फोर कॉमा टू और ये है वन कॉमा फाइव। तो अगर आप इन दोनों की बात करो तो इनका डॉट प्रोडक्ट कितना होगा? Four times six twenty four plus two times one two, twenty six. और अगर आप इसका और इसका बात करो तो इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट कितना होगा? वन टाइम्स सिक्स हो गया six plus five times one हो गया फाइव, इलेवन। तो आपको समझ में आ रहा है कि ये वाला वेक्टर और ये वाला vector are more similar in comparison to ये वाला वेक्टर एंड ये वाला वेक्टर। डॉट प्रोडक्ट आपको ये क्वांटिफाई करके देता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर आपको ये जो सारे नंबर्स दिखाई दे रहे हैं, they are essentially dot products between word embeddings. तो अब तो चीजें बहुत आसान हो गई। मैं हर वर्ड का नया कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट कर सकता हूँ with the help of this mathematical equation, और मैं आपको ये विजुअलाइज करके दिखाता हूँ। सो विजुअलाइज करने के पहले मैंने एक चीज़ यहाँ पे लिख दी है। सो बेसिकली मैंने इस इक्वेशन को लिया, सेकंड वाले को, जहाँ पे मैं बैंक वर्ड का नया एम्बेडिंग जनरेट कर रहा हूँ, और उसकी सारी सिमिलैरिटीज़ के बदले मैंने डॉट प्रोडक्ट के फॉर्म में लिख दिया है। जैसे पॉइंट टू फाइव आया कहाँ से, जब हमने बैंक वर्ड के एम्बेडिंग को मनी वर्ड के एम्बेडिंग के साथ डॉट प्रोडक्ट किया। ये पॉइंट सेवन आया कहाँ से, जब हमने बैंक वर्ड के एम्बेडिंग को खुद के साथ ही डॉट प्रोडक्ट किया। और ये पॉइंट जीरो फाइव आया कहाँ से, जब हमने बैंक वर्ड के एम्बेडिंग को ग्रोज वर्ड के एम्बेडिंग के साथ डॉट प्रोडक्ट किया। तो basically this is the equation, और इसको मैं आपको अब विजुअली रिप्रेजेंट करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, ये सारे के सारे वेट्स कैलकुलेट करने हैं, और ये सारे वेट्स आएंगे कहाँ से, डॉट प्रोडक्ट से। तो मैं सबसे पहले यहाँ पर बैंक का, अ, जो एम्बेडिंग है वो लिख देता हूँ तीन जगहों पे, बिकॉज मुझे इसको तीन बार यूज़ करना है। ये भी बैंक का ही है और ये भी बैंक का ही है, ठीक है। ये एन डायमेंशनल वेक्टर है। अब मुझे इसको डॉट प्रोडक्ट करना है। सबसे पहले with money, यहाँ पर I have to dot product with bank itself, और यहाँ पे I have to dot product with the embedding of gross. थोड़ी देर के लिए मान लेते हैं कि इन दोनों के डॉट प्रोडक्ट से हमें एक नंबर मिला, एक स्केलर मिला, डॉट प्रोडक्ट से स्केलर मिलता है। Let's call it S two one. Two one क्यों? बिकॉज बैंक हमारे सेंटेंस का सेकेंड वर्ड है और इसका डॉट प्रोडक्ट हम फर्स्ट वर्ड की एम्बेडिंग के साथ कर रहे हैं, ठीक है। सिमिलरली इससे हमें मिला S two two, second word का सेकेंड वर्ड की एम्बेडिंग के साथ डॉट प्रोडक्ट करने से हमें ये नंबर मिला और ये आ जाएगा एस टू थ्री, ठीक है। अब एक चीज शायद आपने ध्यान दी होगी कि मैंने जानबूझ के यहाँ पे ऐसे नंबर्स लिखे हैं जिनको जब आप जोड़ोगे तो आपको वन मिलेगा। Basically they are normalised. Machine learning और Deep Learning को बहुत प्यार है नॉर्मलाइजेशन से। Normalization is a very good operation. So हम क्या कर सकते हैं कि ये जो तीन नंबर्स मिले हैं हमें, S two one, S two two और एस टू थ्री, इन तीनों नंबर्स को हम नॉर्मलाइज कर सकते हैं, बिकॉज ये नंबर्स एक्चुअली कितने भी बड़े और कितने भी छोटे नेगेटिव भी हो सकते हैं, डॉट प्रोडक्ट है ना। तो मान लो यहाँ पे आ गया थर्टी सिक्स, यहाँ पे आ गया माइनस फिफ्टीन, यहाँ पे आ गया थर्टी टू। तो इन नंबर्स को एक्चुअली इस तरीके से लिखना कि इनका सम मिल करके वन हो, बेसिकली प्रोबेबिलिटीज में अगर ये कन्वर्ट हो जाए तो हमारे पास एक बहुत बढ़िया रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा कि भाई बैंक जो वर्ड है वो सत्तर परसेंट बैंक से मिलके बना है, बीस परसेंट मनी से मिलके बना है, दस परसेंट ग्रोथ से मिलके बना है। तो ये इंटरप्रिटेशन के लिए हम क्या कर सकते हैं, नॉर्मलाइज कर सकते हैं। और सिंस यहाँ पे नेगेटिव आने का चांस है, what we can do is कि हम इन तीनों को उठा करके सॉफ्ट मैक्स फंक्शन में डाल सकते हैं, ठीक है। So I will just create a box, this is the softmax function, ठीक है। और ये सॉफ्ट मैक्स फंक्शन में हम यहाँ से एस टू वन को डाल रहे हैं, यहाँ से एस टू टू को डाल रहे हैं और यहाँ से एस टू थ्री को डाल रहे हैं, ठीक है। और हमें तीन नंबर्स मिल रहे हैं। पहला मिल रहा है डब्लू टू वन, दूसरा मिल रहा है डब्लू टू टू और तीसरा मिल रहा है डब्ल्यू टू थ्री, ठीक है। और ये तीनों नंबर्स को जब आप जोड़ोगे तो वो वन होगा, ठीक है। अगर आपको नहीं याद है सॉफ्ट सॉफ्ट मैक्स काम कैसे करता है, तो डब्ल्यू टू वन निकालने के लिए आप बेसिकली ये कर रहे हो, E raise to the power S two one divided by S two one plus S two two plus S two three, ठीक है। सिमिलरली डब्ल्यू टू टू निकालने के लिए आप क्या कर रहे हो, E raise to the power S two two, E raise to the power S two one, E raise to the power S two two, E raise to the power S two three, और सिमिलरली आप एस टू थ्री निकाल रहे हो। This is the soft max operation. इतना हो गया। तो बेसिकली अब मेरे पास ये वाला डॉट प्रोडक्ट आ गया, ये वाला डॉट प्रोडक्ट आ गया, ये वाला डॉट प्रोडक्ट आ गया, और ये तीनों नॉर्मलाइज्ड हैं, इन तीनों का सम वन होगा। अब हमें क्या करना है, इन Vectors के साथ फिर से मल्टीप्लीकेशन करना है। So basically now this thing will be multiplied with the vector of money. This thing will be multiplied with the vector of bank, and this thing will be multiplied with the vector of gross. और हम इन तीनों चीजों को ऐड कर देंगे और इससे हमें मिल जाएगा ई बैंक न्यू, नया एम्बेडिंग। इसको हम लोग कुछ और भी बुला सकते हैं, वाई बुला सकते हैं। Now this is a new contextual word embedding जो मिलके बना है तीनों वर्ड्स के एम्बेडिंग से। In fact it's a weighted sum of the three embeddings. और यही सेम तरीके से हम वाई मनी निकालेंगे और वाई ग्रोज निकालेंगे, बिल्कुल सेम तरीके से। और इनफैक्ट मैंने निकाल भी दिया है, यू कैन सी ये एक बहुत डिटेल्ड डायग्राम है जहाँ पर सबसे पहले मैंने मनी वर्ड के एम्बेडिंग से शुरू किया और यहाँ पे मनी वर्ड का न्यू एम्बेडिंग कैलकुलेट किया। यू कैन सी मनी को मनी से डॉट प्रोडक्ट किया, मनी को बैंक से किया, मनी को ग्रोथ से किया। S one, S one one, S one two, S one three मिला, सॉफ्ट मैक्स में डाला W one one, W one two, W one three मिला, और फिर डब्ल्यू वन वन को मनी से, डब्ल्यू वन टू को बैंक से, डब्ल्यू वन थ्री को ग्रोथ से किया, वेटेड सम, और मुझे वाई मनी मिल गया। ये बीच वाला मैंने आपको जब जस्ट करके दिखाया, और ये रहा ग्रोज का। सो यू कैन सी हर वर्ड के लिए मैं एम्बेडिंग निकाल के ये पूरा प्रोसेस फॉलो करूंगा तो मुझे नया कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग मिल रहा है। तो पहला वर्ड के लिए किया, फिर दूसरे वर्ड के लिए किया और फिर तीसरे वर्ड के लिए किया, and now I have the new contextual embeddings of every word in my sentence. ठीक है, तो ये हो गया मेरा नॉर्मल फर्स्ट प्रिंसिपल अप्रोच कि इस तरीके से हम कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट कर सकते हैं। अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इस मेथड को रिव्यू करेंगे कि ये जो हमने अभी दिमाग लगाया इसमें अच्छी बात क्या निकल के आई और इसमें बुराई क्या है। तो इस अप्रोच के बारे में मुझे दो बातें करनी है। उनमें से पहली बात यह है कि ये जो पूरा काम हमने किया, हर वर्ड का एम्बेडिंग निकाल के उस एम्बेडिंग से नया एम्बेडिंग कैलकुलेट किया, अगर आप ध्यान दो ना तो ये ऑपरेशन आपको समझ में आएगा कि पैरेलल ऑपरेशन है। मेरे कहने का ये मतलब है कि अभी हम क्या कर रहे हैं, हम पहले वर्ड का एम्बेडिंग निकाल रहे हैं और फिर हम ये वाला ऑपरेशन कंप्लीट कर रहे हैं, फिर दूसरे वर्ड का एम्बेडिंग निकाल रहे हैं, फिर ये वाला ऑपरेशन कंप्लीट कर रहे हैं, फिर तीसरे वाले वर्ड का एम्बेडिंग निकाल रहे हैं और ये वाला ऑपरेशन कंप्लीट कर रहे हैं। बट अगर आप ध्यान दो तो कोई भी रीजन नहीं है कि ये तीनों काम हम साथ में नहीं कर सकते। मतलब खुद सोच के देखो ना, इस ऑपरेशन में, इस फर्स्ट ऑपरेशन में, आई एम सॉरी, इस सेकेंड ऑपरेशन में ऐसा क्या है जो फर्स्ट ऑपरेशन पे डिपेंड कर रहा है? नथिंग। आपको सिर्फ क्या चाहिए, आपको ये एम्बेडिंग वेक्टर्स चाहिए, ये तो एक साथ जनरेट हो सकते हैं। इस थर्ड ऑपरेशन में ऐसा क्या है जो सेकंड पे डिपेंड करता है? कुछ भी नहीं, आपको सिर्फ एम्बेडिंग वेक्टर्स चाहिए जो एक साथ जनरेट हो सकते हैं। So essentially what I am trying to say is कि ये तीनों काम आप पैरेलल में कर सकते हो। इन तीनों वर्ड्स के न्यू एम्बेडिंग्स आप पैरेलल में जनरेट कर सकते हो। तीनों क्या, अगर हजार वर्ड्स भी हो इस सेंटेंस में, वो सारे नए एम्बेडिंग्स पैरेलली कैलकुलेट किए जा सकते हैं। कैसे? ये देखो, with the help of linear algebra आप ये पूरा काम वन गो में कर सकते हो। मैंने क्या किया, मैंने सबसे पहले यहाँ पर हम तीन जगह पे इनपुट दे रहे थे। फर्स्ट जगह पे ई मनी का इनपुट था, सेकंड जगह पे ई बैंक का इनपुट था, थर्ड जगह पे ई ग्रोस का इनपुट था। उसको मैंने एक मैट्रिक्स के फॉर्म में लिख दिया। This is a three cross N matrix, जहाँ पे तीन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि हमारे सेंटेंस में कितने वर्ड्स हैं, और एन क्या रिप्रेजेंट कर रहा है हमारे एम्बेडिंग वेक्टर का size. It could be three, it could be five, it could be hundred, it could be five hundred, कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर मैंने क्या किया, एक दूसरा मैट्रिक्स लिया, बिकॉज हम हर बार क्या कर रहे हैं, इस ग्रीन वाले वेक्टर को इस पिंक वाले वेक्टर से मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो मैंने इस पिंक वाले वेक्टर, तीन वेक्टर्स हैं, ट्रांसपोज्ड वेक्टर्स हैं, इनको जोड़ करके एक और मैट्रिक्स बना दिया। तो अगर ये वाला थ्री क्रॉस एन है तो ऑब्वियसली ये एन क्रॉस थ्री हो गया, ठीक है। इन दोनों के डॉट प्रोडक्ट से आपको एक थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स मिलेगा, जो कि एसेंशियली क्या होगा, ये values S one one, S one two, S one three, S two one, S two two, S two three, S three one, S three two, S three three, ये मुझे यहाँ पे मिल गया। This is the matrix. अब मैं इस पूरे मैट्रिक्स के ऊपर सॉफ्ट मैक्स चला दूंगा। बेसिकली ये ऑपरेशन मैंने पैरेलल में चला दिया। इससे मुझे क्या मिल गया, W matrix, W one one, W one two, W one three and so on. तो अब मैं यहाँ पर हूँ, मेरे पास ये W one one, W two one, W three one ये सब आ चुका है, ठीक है। अब बस मुझे क्या करना है, वापस से इन ब्लू वेक्टर से मल्टीप्लाई करना है, राइट। तो फिर से ये ऑपरेशन को मैं पैरेललाइज कर सकता हूँ। मैंने क्या किया, ये ब्लू वेक्टर्स को मिला करके ये मैट्रिक्स बना दिया। This is again a three cross N matrix. Basically ये वाला मैट्रिक्स और ये ग्रीन वाला मैट्रिक्स सेम चीज है। और इन दोनों को जब हमने डॉट प्रोडक्ट किया तो हमें ये नया पर्पल मैट्रिक्स मिल गया, which is basically a combination of Y money, Y bank and Y gross. तो this is the best part about this first principle approach कि आपके सेंटेंस में तीन वर्ड्स हो या तीस वर्ड्स हो, फर्क नहीं पड़ता है, आप उन थर्टी वर्ड्स का एक साथ कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट कर सकते हो। This entire thing is parallel, और पैरेलल है मतलब ये जीपीयू का जो फंक्शनैलिटी है, ग्राफिक्स कार्ड का जो फंक्शनैलिटी है, उसको यूटिलाइज कर सकता है और बहुत फास्टली होगा ये ऑपरेशन। तो speed is one of the advantages of this method. But इस एडवांटेज के साथ एक डिसएडवांटेज भी आता है। अगर आप ये सारा ऑपरेशन पैरेलली करोगे, मनी का कॉन्टेक्चुअल वेक्टर, बैंक का कॉन्टेक्चुअल वेक्टर, ग्रोस का कॉन्टेक्चुअल वेक्टर एक साथ जनरेट करोगे, तो सीक्वेंस का इंफॉर्मेशन आप लूज करोगे। आपको कभी भी ये नहीं पता चलेगा कि बैंक पहले आया या मनी पहले आया। अपेरेंटली टेक्सचुअल डेटा में सीक्वेंस मैटर्स। तो यहाँ पर एक फायदा हो रहा है, बट उस फायदे से एक नुकसान भी हो रहा है, बट कोई बात नहीं, फायदा बहुत ज्यादा है, नुकसान छोटा सा है। सीक्वेंशियल इंफॉर्मेशन का हम कुछ और जुगाड़ निकाल लेंगे, बट ये पैरेलल ऑपरेशन से क्या फायदा होगा कि ट्रेनिंग बहुत फास्ट हो सकता है, ठीक है। तो आई होप आपको पहला पॉइंट ऑफ कंसिडरेशन समझ में आ गया। और दूसरा पॉइंट जो मैं कंसिडर करना चाहता हूँ वो ये है कि हमारा ये जो फर्स्ट प्रिंसिपल अप्रोच हमने बनाया, इसमें कोई लर्निंग पैरामीटर्स नहीं है। कभी भी आप कोई Deep Learning मॉडल बनाते हो तो वहां पे ये वेट्स एंड बायसेस होते हैं ना, ये वेट्स एंड बायसेस क्यों होते हैं? सो दैट आप डेटा से कुछ सीख पाओ, लर्न कर पाओ। अगर आप हमारे इस SelfAttention मॉडल को देखो तो यहाँ पर एसेंशियली हम तीन ऑपरेशंस परफॉर्म कर रहे हैं, एक ये ऑपरेशन, एक ये ऑपरेशन और एक ये ऑपरेशन। इन तीन ऑपरेशंस की हेल्प से मुझे मेरा आउटपुट मिल जा रहा है। बट इन तीनों ही ऑपरेशंस में अगर आप ध्यान दो तो कोई पैरामीटर्स इन्वॉल्व नहीं है। This is essentially a dot product, this is a softmax operation, and this is also a dot product. So basically there are no learning parameters and hence there is no learning. इसका सिंपल मतलब ये हुआ कि आप अपने वर्ड से, मान लो आपके पास ये वर्ड है हेलो, उससे आपको एक एम्बेडिंग मिला, उस एम्बेडिंग से आप जो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट कर रहे हो, ये आपके डेटा में जो चीजें हैं उससे नहीं सीख पा रहा है। मैं इस पॉइंट को और अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूँ। मान लो आप एक मशीन ट्रांसलेशन टास्क परफॉर्म कर रहे हो, जहां पे आपको इनपुट में दिया हुआ है इंग्लिश सेंटेंस और आउटपुट में दिया हुआ है हिंदी सेंटेंस, और आपको एक ऐसा मॉडल बनाना है जो हिंदी के सेंटेंस को लेगा और उसको, आई एम सॉरी, इंग्लिश के सेंटेंस को लेगा और उसको हिंदी में ट्रांसलेट करके देगा। तो पहला सेंटेंस है मान लो हाउ आर यू, और इसका आउटपुट क्या है, कैसे हो, आई एम गुड, मैं बढ़िया हूं। इस तरीके से मेरे पास बहुत सारे सेंटेंसेस हैं। सो मैं क्या बोल रहा हूं कि हमने जो SelfAttention मॉडल डेवलप किया है, ये जो मॉडल हमने डेवलप किया है, इस मॉडल को इस डेटा से फर्क नहीं पड़ता, बस करंट सेंटेंस से फर्क पड़ता है। आप हमारे इस मॉडल में क्या कर रहे हो, एक सेंटेंस को डाल रहे हो, आप डाल रहे हो हाउ को, आर को और यू को, इसका एम्बेडिंग मिल रहा है, इसका एम्बेडिंग मिल रहा है, इसका एम्बेडिंग मिल रहा है। फिर आप हमारे सिंप्लीफाइड SelfAttention मॉडल में इसको डाल रहे हो और यहाँ से आपको वाई वन मिल रहा है, वाई टू मिल रहा है, वाई थ्री मिल रहा है। बट ये जो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट हो रही है, ये आपके टास्क के नेचर पे डिपेंड नहीं कर रही, आपके टास्क के डेटा पे डिपेंड नहीं कर रही, वो इंडिपेंडेंट है। इट्स लाइक General contextual embedding. It is not a task specific contextual embedding. अब आप बोलोगे क्या फर्क पड़ता है, जनरल कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग ही यूज कर लो, टास्क स्पेसिफिक नहीं भी है तो क्या फर्क पड़ता है? एक्चुअली फर्क पड़ता है। मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। मान लो आपको इस पर्टिकुलर इंग्लिश सेंटेंस का ट्रांसलेशन करना है इनटू हिंदी, ठीक है। अब आप क्या करोगे, इन सब की एम्बेडिंग्स जनरेट करोगे और फिर इन एम्बेडिंग से आप जनरल कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट करोगे, that is what, Y one, Y two, Y three. अब खुद सोचो ना, इंग्लिश में पीस ऑफ केक का क्या मतलब हुआ? पीस ऑफ केक का मतलब हुआ एक केक का एक छोटा सा पीस, यही मतलब हुआ ना। बट जब मैंने इस कॉन्टेक्स्ट के साथ ट्रांसलेशन किया तो हिंदी में क्या निकल के आया? केक का टुकड़ा, राइट। बट मेरे डेटा में पीस ऑफ केक का हिंदी ट्रांसलेशन लिखा हुआ था बहुत आसान काम। ये भी तो एक मीनिंग होता है पीस ऑफ केक का, that task is a piece of cake, बहुत ही आसान है। बट सिंस हम जनरल कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट कर रहे थे तो ऑब्वियसली हमारा जो आउटपुट निकल के आएगा वो केक का टुकड़ा आएगा, वो कभी सोच भी नहीं सकता कि बहुत आसान होगा इसका ट्रांसलेशन। बट अगर किसी तरीके से हमने task specific contextual embeddings generate की होती तो ऐसा हो सकता था कि पीस ऑफ केक का ट्रांसलेशन आप बहुत आसान कर पाते। तो this is the main problem. हमारा जो अप्रोच हमने लिया बहुत ही सिंपल सा अप्रोच है, बहुत ही प्यारा सा अप्रोच है और उसके फायदे भी हैं। बट एक बहुत बड़ा नुकसान क्या है कि इस अप्रोच से आपको जो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग मिल रही है वो जनरल है, किसी भी NLP टास्क पे आप उसको लगा सकते हो। But it's not always good. There would be certain cases जहां पर आपका general contextual embedding will fail. जैसे मैंने आपको ये एग्जांपल दिया, एक और एग्जांपल दे सकता हूँ, ब्रेक अ लेग। अब इस सेंटेंस का अगर आप फिर से जनरल कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट करो तो फिर से शायद आपका ट्रांसलेशन ये होगा कि टांग तोड़ दो, यही तो होगा। बट फिर से जब आपने डेटा में देखा तो वहां लिखा हुआ था शुभकामनाएं, बिकॉज ये एक मुहावरे की तरह यूज होता है। सो मैं एक पॉइंट क्या बनाना चाहता हूँ, क्या आपके सामने रखना चाहता हूँ कि ऐसा लग रहा है इस पूरे डिस्कशन के बेसिस पे कि सिर्फ कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट करना सफिशिएंट नहीं है, हमें टास्क स्पेसिफिक कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स चाहिए। मतलब होंगे वो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग ही, अपने आसपास के वर्ड्स के बेसिस पे ही हम हर वर्ड का एम्बेडिंग जनरेट करेंगे, बट वो हमारे NLP टास्क के ऊपर डिपेंड करना चाहिए। अगर आप मशीन ट्रांसलेशन कर रहे हो तो वो मशीन ट्रांसलेशन के हिसाब से कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग होना चाहिए। अगर आप सेंटिमेंट एनालिसिस कर रहे हो तो वो सेंटिमेंट एनालिसिस के बेसिस पे कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट होने चाहिए, and so on. That is the larger point that I am trying to make. So basically किसी तरीके से हमें इस पूरे प्रोसेस में कुछ वेट्स एंड बायसेस इंट्रोड्यूस करने पड़ेंगे। हमें कुछ भी करके इस पूरे प्रोसेस में वेट्स एंड बायसेस डालने पड़ेंगे, जिससे कि हर अगली बार जब नया सेंटेंस मिल रहा है तो हमारा जो ये SelfAttention मॉडल है ये सीखता भी जा रहा है कि अच्छा इस डेटा में इस तरीके से बात होती है क्या, अच्छा इस डेटा में इस वर्ड को ऐसे रखा जाता है क्या। ये लर्निंग उसको डेटा के बेसिस पे मिलना चाहिए, ना कि इन जनरल एक सेंटेंस में कैसे यूज होता है। तो आई होप आपको समझ में आया। तो डिस्कशन का मेन पॉइंट ये निकल के आया, पहला तो ये कि ये जो अप्रोच हमने लिया ये काम करता है, ये कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स जनरेट करके देता तो है, मतलब यहाँ पे आप एक वर्ड को बाकी कौन से वर्ड्स के साथ वो आ रहा है उसके बेसिस पे हम रिप्रेजेंट तो कर पा रहे हैं। और इसमें एक बहुत बड़ा फायदा ये हो रहा है कि ये पूरा का पूरा काम हम पैरेलली कर सकते हैं, तो ये बहुत बड़ा बेनिफिट है। बट एक बहुत बड़ा नुकसान हमें ये समझ में आया कि यहाँ पर कोई लर्निंग नहीं हो रही है डेटा के बेसिस पे, टास्क के बेसिस पे। ये जो कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स हम जनरेट कर रहे हैं वो जनरल है, आप उसको कहीं भी यूज कर लो, बट जनरल से अच्छा होता है स्पेसिफिक Machine Learning में when you are talking about such scenarios. तो अब हमारा गोल क्या है कि हमने ये जो फर्स्ट प्रिंसिपल अप्रोच रखा इसको हम लोग इम्प्रूव करेंगे। हम यहाँ पे कुछ लर्नेबल पैरामीटर्स इंट्रोड्यूस करेंगे जिससे कि हर अगला ट्रेनिंग सैंपल देखने के बाद हमारा ये SelfAttention मॉडल और बढ़िया कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स जनरेट करे, but specific to the task that we are performing. I really hope ये पॉइंट आपको समझ में आया। एक काम करते हैं, काफी डिस्कशन हो गया, थोड़ा अभी तक का प्रोग्रेस समराइज कर लेते हैं। सो, हमने स्टार्ट किया था एक प्रॉब्लम से कि हमें कुछ ऐसा करना है जिससे वर्ड्स मशीन्स को समझ में आने लग जाए।
और इसी प्रोसेस में हमने डिस्कवर किया था कि embeddings are great for this purpose because embeddings semantic meaning capture कर पाती हैं वर्ड्स का और उनको नंबर में कन्वर्ट कर पाती है। यहाँ तक ठीक है। बट फिर वर्ड एम्बेडिंग्स में एक प्रॉब्लम निकल के आई कि कॉन्टेक्स्ट कैप्चर नहीं हो पाता कभी-कभी, जैसे कि रिवर बैंक और मनी बैंक दोनों में बैंक का न्यूमेरिकल रिप्रेजेंटेशन सेम होगा तो क्या फ़ायदा। तो यहाँ पे बात समझ में आई कि हमें चाहिए है कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स जो डायनामिकली सेंटेंस में वर्ड के यूसेज के हिसाब से चेंज हो जाए, मतलब ये रिप्रेजेंटेशन और ये रिप्रेजेंटेशन बैंक का अलग-अलग दिखना चाहिए। फिर हमने एक super simple self attention model develop किया और ये मॉडल हमारे लिए कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स जनरेट कर पा रहा था। बट फिर हमने रियलाइज़ किया कि कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स भी दो तरीके की होती हैं, एक होती है जनरल कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स और दूसरी होती है टास्क स्पेसिफिक। और हमने ये रियलाइज़ किया कि टास्क स्पेसिफिक वाली जो है वो ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी, ज़्यादा काम आएगी और बेटर रिजल्ट्स देगी। बट अनफॉर्चुनेटली हमारा जो simple self model, self attention model था वो सिर्फ जनरल कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट कर पा रहा था, क्योंकि यहाँ पर कोई लर्नेबल पैरामीटर्स ही नहीं थे जो डेटा को देख के कुछ सीख पाए। तो अब हमारा गोल ये है कि हमें अपने इस सिंपल SelfAttention मॉडल में पैरामीटर्स डालने होंगे, कुछ लर्नेबल पैरामीटर्स मतलब वेट्स एंड बायसेस ऐड करने होंगे जो डेटा के साथ सीखें। और ऐसा करते ही हमारा ये self attention model task specific contextual embeddings generate करने लग जाएगा जो कि हमें चाहिए। अब अगर हम फिर से थोड़ा फर्स्ट प्रिंसिपल से सोचें, बिकॉज हम क्रिएटर्स हैं, हम पहली बार SelfAttention मॉडल बना रहे हैं, तो अभी तक के डिस्कशन के बेसिस पे, अभी तक की मेरे एक्सपेरिमेंटेशन के बेसिस पे मैं इस कंक्लूजन पे पहुँचा हूँ कि ये जो सामने मुझे पूरा का पूरा ये फ्लो डायग्राम दिख रहा है, इस पूरे फ्लो डायग्राम में मुझे किसी तरीके से वेट्स इंट्रोड्यूस करने हैं, लर्नेबल पैरामीटर्स इंट्रोड्यूस करने हैं। बट क्वेश्चन ये आता है कि आप कहाँ करोगे एग्जैक्टली। तो अगर आप लॉजिकली एक बार सोचो तो मतलब आप एक चीज़ क्लियरली नोटिस करोगे फर्स्ट ऑफ ऑल कि ये तीन स्टेप का प्रोसेस है। पहला स्टेप है इन दोनों मैट्रिसेस के बीच में डॉट प्रोडक्ट, दूसरा, अ, स्टेप है इस मैट्रिक्स के ऊपर सॉफ्ट मैक्स ऑपरेशन, और फिर तीसरा स्टेज है जहां पर आप इन दोनों मैट्रिसेस के बीच में डॉट प्रोडक्ट कर रहे हो। तो this is a dot product, this is a dot product, this is a softmax operation. तो एक बात तो क्लियरली समझ में आ रही है कि इस स्टेप में आप कोई वेट्स इंट्रोड्यूस नहीं कर सकते because this is just a simple softmax operation. तो वेट्स इंट्रोड्यूस करने का सिर्फ दो ही पॉसिबल जगह है इस पूरे प्रोसेस में, एक है यहाँ पर और एक है यहाँ पर। तो अब हम क्या करेंगे, हम एक बार वापस इस पूरे प्रोसेस को गो थ्रू करेंगे और स्पेशली हम लोग इस स्टेप पे और इस स्टेप पे फोकस करेंगे और सोचने की कोशिश करेंगे कि क्या किसी तरीके से हम यहाँ पर कोई वेट्स एंड बायसेस, मतलब कि लर्नेबल पैरामीटर्स इंट्रोड्यूस कर सकते हैं या नहीं। एंड ऑब्वियसली वो लॉजिकल होना चाहिए, ज़बरदस्ती का काम हमें नहीं करना है। सो, इस पूरे डायग्राम को केयरफुली गो थ्रू करने के बाद ना मैंने एक चीज़ रियलाइज़ की, मुझे लगता है आपने भी रियलाइज़ किया होगा कि हर वर्ड का जो एम्बेडिंग है, जैसे मनी का एम्बेडिंग है या बैंक का एम्बेडिंग है या ग्रोस का एम्बेडिंग है, हर वर्ड का जो एम्बेडिंग है ना वो एक्चुअली तीन डिफरेंट रोल्स प्ले कर रहा है। ठीक है, कैसे, मैं आपको समझाता हूँ। सबसे पहले वाले पे फोकस करते हैं, इस वाले पे, जहां पर हम मनी वर्ड का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि है वाई मनी। ठीक है, अब यहां पर आप नोटिस करो कि जो मनी वर्ड का एम्बेडिंग है वो ये ग्रीन कलर में भी यूज हो रहा है, ये पिंक कलर में भी यूज हो रहा है और ये ब्लू कलर में भी यूज हो रहा है। सिमिलरली अगर आप यहाँ पे आओ बीच वाले में, जहां पे आप बैंक वर्ड का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग जनरेट करना चाहते हो, यहाँ पर जो बैंक वर्ड का एम्बेडिंग है वो तीन फॉर्म्स में आ रहा है। पहले तो यहाँ पे आ रहा है, दूसरा यहाँ पे आ रहा है और तीसरा फिर यहाँ पे भी आ रहा है। एंड सेम हियर, जो ग्रोज वर्ड है उसका एम्बेडिंग यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे आ रहा है और यहाँ पे आ रहा है। सो बेसिकली ये तीनों एम्बेडिंग्स तीनों ही स्टेप्स में तीन अलग-अलग रोल्स प्ले कर रहे हैं। क्या है वो रोल्स, एक बार समझने की कोशिश करते हैं। अगर हम सिर्फ बात करें इस फर्स्ट वाले की, जहां पे हम मनी वर्ड का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग निकालने की कोशिश कर रहे हैं, तो यहां पर जो मनी का वर्ड एम्बेडिंग है वो as a green box use हुआ है। और यहाँ पर ये क्या पर्पस सॉल्व कर रहा है कि ये एक तरीके से बाकी सभी वर्ड्स के एम्बेडिंग से ये सवाल पूछ रहा है कि बताओ तुम्हारे में और मेरे में कितनी सिमिलैरिटी है। सेम आप यहाँ पे देखो, यहाँ पर ये बैंक वर्ड का एम्बेडिंग बाकी सभी वर्ड्स के एम्बेडिंग से ये सवाल पूछ रहा है कि बताओ तुम्हारे और मेरे में कितनी सिमिलैरिटी है। तो इन अ वे मैं बोल सकता हूं कि ये जो आपका ग्रीन वाला बक्सा है, ग्रीन बॉक्स, यहां पर हर एम्बेडिंग Query करने का रोल प्ले कर रहा है। इट इज आस्किंग क्वेश्चन, तो मैं इसको Query बुला सकता हूं। अब बात करते हैं ये पिंक वाले से। ये पिंक वाले में सारे एम्बेडिंग्स क्या रोल प्ले कर रहे हैं कि जब ग्रीन वाला एम्बेडिंग क्वेश्चन पूछता है तो पिंक वाला एम्बेडिंग रिप्लाई करता है। यही तो है ना, जब ई मनी ने ई मनी से पूछा कि बताओ तुम्हारे और मेरे में कितनी सिमिलैरिटी है, तो ये काइंड ऑफ पलट के बता रहा है। Same with e bank, same with e grows. तो इन अ वे ये जो पिंक वाले बॉक्सेस हैं, they are acting as keys जिनसे आप Query पूछ सकते हो। ठीक है। एंड लास्टली जब हमारे वेट्स कैलकुलेट हो जा रहे हैं, जब हमारे वेट्स कैलकुलेट हो जा रहे हैं तो फिर हम उन वेट्स की हेल्प से एक वेटेड सम कैलकुलेट कर रहे हैं, और उस वेटेड सम को कैलकुलेट करने में ये जो ब्लू वाले बॉक्सेस हैं, they are acting as values. ठीक है। अब आप बोलोगे कि आपने इतना स्पेसिफिक नाम कैसे सोचा? एक्चुअली मैंने सोचा नहीं है, ये बहुत सिंपल कंप्यूटर साइंस की टर्मिनोलॉजी है। मैं आपको बताता हूँ। पाइथन में आप डिक्शनरीज बनाते हो, राइट? मान लो आपने एक डिक्शनरी बनाया, ए का वैल्यू है टू, बी का वैल्यू है थ्री एंड सी का वैल्यू है फोर। ये आपकी एक डिक्शनरी है। तो आप खुद क्या बोलते हो इस डिक्शनरी में, इस ए को या इस बी को या इस सी को क्या बुलाओगे? आप इसको की बुलाते हो। ये भी की है, ये भी की है, ये भी की है। और ये जो टू है और ये जो फोर है और ये जो थ्री है, इसको आप क्या बुलाते हो? की का वैल्यू, राइट? अब अगर इस डिक्शनरी का नाम डी है, तो अगर मैं ऐसे लिखूं डी का A equal to question mark, तो इन अ वे यहां पर ये जो ए है ये है मेरा Query. मैं ये Query कर रहा हूं कि क्या यहां पर कोई ए नाम का की है, अगर वो है तो मुझे उसका वैल्यू रिटर्न करके दो, यहाँ पे आ जाएगा टू।
तो ये सिंपल कंप्यूटर साइंस का लैंग्वेज है। यहाँ पे हम एग्जैक्टली सेम काम कर रहे हैं। यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं कि हर कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग कैलकुलेट करने के लिए सबसे पहले अपना जो वर्ड एम्बेडिंग है वो बाकी के सारे एम्बेडिंग से सवाल पूछ रहा है, तो वो Query हो गया। बाकी के सारे एम्बेडिंग्स जवाब दे रहे हैं तो वो कीज हो गए, और जवाब क्या दे रहे हैं वो वैल्यू हो गया। तो मतलब ये निकला इस पूरे डिस्कशन का कि हम अपने किसी भी वर्ड एम्बेडिंग को तीन तरीके से यूज करते हैं, as key, as query and as value. Same with bank. Bank को भी हम तीन तरीके से यूज करते हैं, as key and as value, and same for gross. इस पूरे डिस्कशन से अगर आपको कुछ समझना है तो वो सिर्फ एक बात निकल के आई है कि कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स कैलकुलेट करने के प्रोसेस में हर एम्बेडिंग, हर एम्बेडिंग वेक्टर तीन रोल्स प्ले कर रहा है। कभी तो वो Query बन जाता है, कभी वो की बन जाता है और कभी वो वैल्यू बन जाता है। तो ये मैं आपको दिखाना चाहता था। आई रियली होप ये आप ऑब्जर्व कर पा रहे हो और अप्रिशिएट कर पा रहे हो कि हमने जो फर्स्ट प्रिंसिपल से बनाया उसमें ये एक बारीक सी चीज हो रही है। चलो भाई, हमें ये तो समझ में आ गया कि हमारा हर वर्ड का जो वर्ड एम्बेडिंग है वो तीन रोल्स प्ले कर रहा है, Query करने का, की का और वैल्यू का भी। बट पता है मुझे क्या प्रॉब्लम है इस अप्रोच में? इस अप्रोच में मुझे ये प्रॉब्लम है कि Query भी ये वेक्टर खुद ही बन जाता है, की भी ये वेक्टर खुद ही बन जाता है और वैल्यू भी ये वेक्टर खुद ही बन जाता है। मुझे लगता है कि ये सही तरीका नहीं है। आइडियली क्या होना चाहिए? आइडियली हमारे पास इस वेक्टर से निकले हुए तीन अलग वेक्टर्स होने चाहिए। एक होना चाहिए जो Query का रोल परफॉर्म करे, एक होना चाहिए जो की का रोल परफॉर्म करे और एक होना चाहिए जो वैल्यू का रोल परफॉर्म करे। अब आप बोलोगे क्यों, इस सेटअप से क्या फायदा होगा? तो मेरा आंसर बहुत सिंपल है। आंसर है सेपरेशन ऑफ कंसर्न्स। तीनों के तीनों काम अगर मैं सिर्फ एक ही वेक्टर पे डाल दूं तो मुझे ऐसा लगता है कि वो वेक्टर तीनों काम अच्छे तरीके से नहीं कर पाएगा। बट अगर मैं उस वेक्टर को तीन नए वेक्टर्स में ट्रांसफॉर्म कर दूं तो फिर देयर इज अ चांस कि ये हर वेक्टर अपना रोल अच्छे से निभाए। जैसे कि ये query vector for bank query का काम अच्छे से करेगा, की वेक्टर फॉर बैंक की का काम अच्छे से करेगा, और वैल्यू वेक्टर फॉर बैंक अपना काम अच्छे से करेगा। अब आई नो इस बात का इंट्यूशन नहीं मिल रहा होगा आपको, तो मैं एक काम करता हूँ, मैं आपको इसका एक इंट्यूशन देता हूँ, आपको मैं एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल देता हूँ जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि हमें अपने वर्ड एम्बेडिंग वेक्टर को तीन नए वेक्टर्स में ट्रांसफॉर्म करना चाहिए। ठीक है, बट ये एग्जाम्पल देने के लिए मैं कैमरे पे आना चाहूँगा, बिकॉज मुझे लगता है कि आप मुझे देखते हुए वो एग्जाम्पल समझोगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। सो हाय, एग्जाम्पल की बात करते हैं। एग्जाम्पल बहुत सिंपल सा है। So there is this guy जो कि एक राइटर है, ऑथर है। इसका काम है किताबें लिखना, और इसने अभी तक बहुत सारी किताबें लिखी हैं, बट सबसे रिसेंटली इसने अपनी ही ऑटोबायोग्राफी लिखी है। और इस ऑटोबायोग्राफी में उसने अपने बारे में सब कुछ लिख डाला, अपने लाइफ के सारे इंटरेस्टिंग इंसिडेंट्स लिख दिए, खुद वो कैसा बंदा है ये भी बहुत ऑनेस्टली बता दिया, उसको किस तरह की लड़की पसंद है, मतलब उसको किस तरह की वाइफ चाहिए वो भी उसने बहुत डिटेल में बता दिया। उसने ये भी बता दिया कि मैं किस तरह का हस्बैंड बनूंगा। सो ये सारा चीज़ उसने इस ऑटोबायोग्राफी में लिख दिया। ठीक है, अब रिसेंटली ये बंदा पैंतीस साल का हुआ, ठीक है, और इसके घर वालों ने किसी भी और इंडियन पेरेंट की तरह इसके ऊपर प्रेशर डालना शुरू किया कि भाई अच्छा है, ऑथर बन गए हो, सक्सेसफुल हो, अब शादी कर लो। तो इसे भी लगा कि हाँ यार कर लेते हैं शादी। तो ये गया एक वेबसाइट पे, शायद आपने नाम सुना होगा, जीवन साथी डॉट कॉम, बहुत फेमस वेबसाइट है। सो यहाँ पर आप जा करके अपने लिए मैरिज पार्टनर्स खोज सकते हो, बेसिकली अपना फ्यूचर वाइफ फ्यूचर हस्बैंड खोज सकते हो। तो अगर आप इस वेबसाइट की बात करो तो इस वेबसाइट पे जनरली आप जा करके तीन तरीके के काम करते हो। सबसे पहला काम आप क्या करते हो कि आप अपना एक प्रोफाइल बनाते हो, ठीक है, और इस प्रोफाइल का आइडिया ये होता है कि कल को कोई जब लड़का खोज रहा होगा तो उसके इंटरेस्ट के बेसिस पे उसको ये प्रोफाइल दिखाया जाएगा और इस प्रोफाइल से उस लड़की को समझ में आएगा कि आप किस तरह के बंदे हो, और फिर उसको पसंद आया तो फिर बात आगे बढ़ेगी। तो ये प्रोफाइल बहुत इंपॉर्टेंट होता है इस वेबसाइट पे। सेकंड, आपकी प्रोफाइल बनने के बाद आप क्या करते हो, आप सर्च करना स्टार्ट करते हो। आप वेबसाइट को बताते हो कि भाई मुझे इस तरह की लड़की चाहिए है, तो प्लीज मुझे खोज के दिखाओ। तो searching is a very important aspect on this website. And finally the third thing is match.
मुझे कोई लड़की पसंद आई, मैंने उसको एक रिक्वेस्ट भेजा, उसने मेरा प्रोफाइल देखा, उसको मैं पसंद आया, मैच हो गया। और अब इस मैच के बाद हम लोग फोन पे बात करने लग जाएंगे या फिर फिजिकली कहीं मिल लेंगे। And the goal would be कि शादी तक इस बात को आगे लेके जाना है। तो सबसे पहले तो मैं पैरेलल्स ड्रॉ करना चाहता हूँ। हम जो पढ़ रहे थे उसमें ये जो ई बैंक है, जो कि हमारा वर्ड एम्बेडिंग है, जिसमें हमारे वर्ड से रिलेटेड सारा इंफॉर्मेशन आपको मिलेगा, वो एक्चुअली कंपेरेबल है, एनालॉगस है टू दिस ऑटोबायोग्राफी। इस ऑटोबायोग्राफी में भी हमारे इस बंदे का सारा इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद ये जो सर्च है, ये बंदा जा करके जो वेबसाइट पे सर्च कर रहा है लड़कियों के बारे में information, this is analogous to query करना जो आप यहाँ पे कर रहे हो। ये जो आप कर रहे हो, ये जा करके आप इस लड़की से बात करने की कोशिश कर रहे हो, इससे बात करने की कोशिश कर रहे हो, इससे बात करने की कोशिश कर रहे हो, आप सिमिलैरिटी निकालना चाह रहे हो कि आपके और इस लड़की के बीच में कितनी सिमिलैरिटी। तो ये सिमिलैरिटी निकालने के लिए आपको कौन हेल्प कर रहा है, आप जो Query कर रहे हो। तो इस वेबसाइट पे जो आप सर्च करोगे कि इस स्टेट की लड़की चाहिए या फिर वर्किंग लड़की चाहिए या फिर जो भी और चीजें होती हैं, तो वो रिलेटेबल है to the query aspect of our SelfAttention model. फिर ये जो आपका प्रोफाइल है जो सामने किसी लड़की को हेल्प करेगा मेरे बारे में समझने में, इस बंदे के बारे में समझने में, this is actually comparable to, analogous to key aspect. ये सामने से कोई लड़की आई और ये इस बंदे का प्रोफाइल है, तो इस सर्च Query और इस प्रोफाइल का जो इंटरैक्शन है उससे ये समझ में आ रहा है कि ये लड़का और ये लड़की के बीच में कितनी कंपैटिबिलिटी है, right. And finally the third aspect is match. जब वो लड़का लड़की आपस में फाइनली बात करते हैं तो वो कंपेरेबल है इस वैल्यू के बराबर, राइट। तो this is analogous to this value, ठीक है। तो सबसे पहले हमने एक एग्जांपल लिया और उसका एनालॉजीज ड्रॉ कर लिए। अब देखो इनिशियल जो हमारा सेटअप है जहां पर हमारा एम्बेडिंग ही Query भी बन जा रहा है, की भी बन जा रहा है और वैल्यू भी बन जा रहा है। ये क्यों लॉजिकल नहीं है वो आप इस एग्जाम्पल से समझ सकते हो। व्हाट इफ ये जो हमारा ऑथर है, ये जो बंदा है, ये बोले कि यार मैं प्रोफाइल नहीं बनाऊंगा, इंस्टेड वो अपना ये जो ऑटोबायोग्राफी है वो पूरा का पूरा अपलोड कर दे वेबसाइट पे 300 पेज का, और सामने वाले सभी को बोल रहे हैं कि देखो आपको मेरे बारे में जानना है ना, तो आप ये ऑटोबायोग्राफी डाउनलोड करके पूरा पढ़ लो, आपको समझ में आ जाएगा। डू यू रियली थिंक कोई लड़की जाकर के 300 पेजेस का किताब पढ़ेगी किसी को जानने के लिए? नहीं। सिमिलरली जब मैं सर्च करने निकल रहा हूँ, मतलब ये बंदा जब अपने लिए किसी लड़की को खोजने निकल रहा है, तो ये क्या बोल रहा है कि मैं सर्च करके नहीं बताऊंगा कि मुझे एग्जैक्टली किस तरह की लड़की चाहिए, इंस्टेड मैं ये पूरा जो इस ऑटोबायोग्राफी में लिखा हुआ है पूरे कंटेंट को उठा के सर्च बार में डाल दूंगा, क्योंकि इसमें ये इन्फॉर्मेशन भी है कि मुझे किस तरह की लड़की पसंद है। तो आपको लग रहा है वेबसाइट सही लड़कियों के प्रोफाइल निकाल के आपको दे पाएगा? ऑब्वियसली नहीं। आपको क्रिस्प, क्रिफ कट, आपको क्रिस्प इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना है। आप पूरी की पूरी किताब डाल रहे हो, कभी भी आपको सही तरह से प्रोफाइल सामने से आएंगे ही नहीं, तो आपको सही लड़की मिलेगी ही नहीं। और फाइनली जब मैच हो भी गया तो कायदे से आपको बात करनी चाहिए उससे, व्हाट्सएप पे चैट करना चाहिए या फोन पे बात करनी चाहिए। किसी लड़की ने आपको पसंद कर भी लिया तो आप उसको क्या बोल रहे हो कि यार एक काम करो, मेरे पास तो टाइम नहीं है, ये मेरी किताब है ऑटोबायोग्राफी जिसमें मैंने अपने बारे में सब कुछ लिख दिया है, तुम ये किताब पढ़ लो, तुमको समझ में आ जाएगा मैं कैसा बंदा हूँ। आप वो भी नहीं कर सकते बिकॉज इसमें भी बहुत तरह का रिस्क, रिस्क है। अ, सबसे पहले तो इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें लिखी होंगी जो हो सकता है कि आपका शादी करवाने के बदले शादी तोड़वा दे, क्योंकि यहाँ पे आपने लिखा होगा कि आपने अपने दोस्तों के साथ क्या-क्या कांड कर रखे हैं। इसमें लिख रखा है कि आपको नींद में चलने की बीमारी है। इसमें आपने लिख रखा है कि आप ड्रीम इलेवन पे अपनी आधी सैलरी उड़ा देते हो बिकॉज आपको ड्रीम इलेवन की लत लगी हुई है। आप थोड़ी ना ये सब बातें सामने वाली बंदी को बताना चाहोगे जब आप पहली बार मिल रहे हो। ऑब्वियसली आप अपनी पर्सनालिटी के बेस्ट एस्पेक्ट्स निकाल के रखोगे सो दैट आपकी शादी होने का चांस बढ़ जाए। तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि अगर आप प्रोफाइल की जगह, सर्च की जगह और मैच की जगह, तीनों जगहों पे अपना पूरा का पूरा ऑटो बायोग्राफी अपलोड कर दो तो it's not a good idea. ठीक उसी तरीके से जब आपको ये पूरा का पूरा कैलकुलेशन करना है तो Query के लिए भी सेम एम्बेडिंग वेक्टर, की के लिए भी सेम एम्बेडिंग वेक्टर और वैल्यू के लिए भी same embedding vector is not a good idea. Ideally आपको क्या करना चाहिए इस केस में, वापस हमारे एग्जाम्पल में आते हैं। आइडियली आपको अपना जो प्रोफाइल बनाना चाहिए वो बहुत ही सॉलिड प्रोफाइल बनाना चाहिए। आपको अपनी ऑटोबायोग्राफी में से जो बेस्ट अच्छी चीजें हैं जो आप डिस्प्ले पे लगा सकते हो कि I am a recognised author, मैं इस कॉलेज से निकला हूँ, मेरे बोर्ड्स में इतने एग्जाम नंबर आए थे, दिस इज माई हाइट, जो भी अच्छी पीसेस ऑफ इंफॉर्मेशन है जिससे आप सजा सकते हो अपने प्रोफाइल को, वो आप यहाँ पे डालोगे।
राइट। सिमिलरली जब आप सर्च करने निकलोगे तो आपको, आप खुद से पूछोगे कि मुझे कैसी बंदी पसंद है, और मैं उस बेसिस पे अपने सर्च Query को मॉडिफाई करूँगा। ठीक है, सबसे पहले तो मुझे इस स्टेट की गर्ल चाहिए, फिर मुझे, अ, वर्किंग प्रोफेशनल चाहिए, और मैं अपने और प्रेफरेंसेस बताऊँगा वेबसाइट को, तभी मुझे बेस्ट पॉसिबल रिजल्ट्स दिखाई देंगे। और फाइनली जब हमारा मैच हो जाएगा तो भी जब मैं उस बंदी से बात करूँगा तो मैं कोशिश करूँगा कि उसको अपनी पर्सनालिटी के बेस्ट एस्पेक्ट्स निकाल के बताऊँ इस ऑटोबायोग्राफी में से, सो that उससे मेरा शादी होने का जो प्रोबेबिलिटी है वो इम्प्रूव करे। तो इन शॉर्ट ये जो ऑटोबायोग्राफी है ये है आपका एम्बेडिंग वेक्टर, और यहाँ से आपको तीन नए वेक्टर्स कैलकुलेट करने हैं। एक है आपका प्रोफाइल वेक्टर, एक है आपका सर्च वेक्टर, और एक है आपका मैच वेक्टर। ये तीनों निकल तो रहे हैं इस ऑटोबायोग्राफी से ही, इस ऑटोबायोग्राफी में ही ये सारा इंफॉर्मेशन है, बट ये ऑप्टिमाइज्ड है for their respective task. Profile vector is very very good at making you look good in front of other people. Query vector is really good in searching other people for you, and match vector is really good when you are meeting someone, uh, वो सामने वाले को impress कर सकता है, राइट। तो सिमिलरली इस केस में, हमारे केस में भी हम क्या करेंगे, हम अपने एम्बेडिंग को पकड़ेंगे और उससे तीन नए वेक्टर्स बनाएँगे, Query, की और फाइनली वैल्यू। तो आई रियली होप इस एग्जाम्पल के थ्रू मैं आपके सामने एक सॉलिड आर्ग्यूमेंट रख पाया कि क्यों आपको अपने गिवन वेक्टर से तीन वेक्टर्स निकालने चाहिए। ठीक है, ये आई गेस आपको समझ में आ गया। अब एक क्वेश्चन बच गया कि मेरे इस ऑटोबायोग्राफी में से एग्जैक्टली मुझे क्या इस प्रोफाइल में डालना चाहिए, या फिर क्वेश्चन ऐसे पूछो कि इस बैंक वाली एम्बेडिंग में से ये की वेक्टर कैसे बनेगा, ये क्वेश्चन है। तो ये वाला एग्जांपल थोड़ा बाद में डील करते हैं, पहले हमारा ये जो रनिंग एग्जांपल है उसकी बात करते हैं कि आप अपने ऑटोबायोग्राफी में से क्या इंफॉर्मेशन निकाल करके प्रोफाइल में डालोगे। ये कैसे डिसाइड होगा? बहुत सिंपल सा आंसर है इसका, ये डिसाइड होगा डेटा की हेल्प से। ठीक है, समझने की कोशिश करना। सो, शुरू में मैंने क्या किया, मैंने, अ, अपने ऑटोबायोग्राफी में से, अ, ये बात निकाल के प्रोफाइल में डाल दी that I am a, author, और मैं बुक्स लिखता हूँ मोस्टली अराउंड पॉलिटिक्स।
तो मैंने एक महीने में नोटिस किया कि मुझे जिन लड़कियों का रिक्वेस्ट आ रहा है वो लड़कियाँ बहुत ही पॉलिटिकल नेचर की हैं, like they have very very high interest in politics. But guess what, मुझे वैसी लड़कियाँ नहीं पसंद है जो पॉलिटिक्स की बहुत बातें करती हों, ठीक है। तो मैंने डेटा से सीखा, मुझे जिस तरह की लड़कियाँ रिकमेंड हो रही हैं मैंने उस डेटा से सीखा और मैं झट से वापस गया और मैंने अपने प्रोफाइल में से ये बात हटा दी कि मैं स्पेसिफिकली पॉलिटिक्स के ऊपर बुक्स लिखता हूँ। मैंने सिर्फ ये लिख दिया कि I am an author, but मैंने ये वर्ड हटा दिया कि मैं पॉलिटिक्स में बहुत इंटरेस्ट रखता हूँ और पॉलिटिक्स की किताबें लिखता हूँ। ऑटोमेटिकली मुझे फ्यूचर में ऐसी लड़कियाँ, अ, रिकमेंड होने लग गई जो थोड़ी न्यूट्रल थी पॉलिटिक्स को लेकर के, राइट। तो आपने ये प्रोफाइल बनाने में सीखा कहाँ से? डेटा से, जिस तरह का डेटा आपको रिसीव हुआ। सिमिलरली आप सर्च में क्या डालोगे ये आपको कैसे समझ में आएगा? बहुत सिंपल है, गलती कर करके डेटा से देख देख के आपने सर्च किया कि भाई मुझे, अ, महाराष्ट्र की लड़की चाहिए जो महाराष्ट्रियन हो, तो आपको लाइन से महाराष्ट्रियन लड़कियों का रिक्वेस्ट आया और आपने उनसे बात करके फील किया कि नहीं यार, मे बी मुझे सिर्फ महाराष्ट्रियन लड़कियाँ नहीं देखनी है, I should also be seeing other girls as well, दूसरे स्टेट्स की भी लड़कियों से मुझे मिलना चाहिए। तो आपने अपना ये प्रेफरेंस हटा दिया कि ओके, मुझे पूरे इंडिया में कहीं से भी कोई भी लड़की रिकमेंड करोगे मुझे चलेगा, राइट। तो फिर से आपने डेटा से सीखा। सिमिलरली आप, आ, आपने शुरू में लिख दिया कि मुझे वर्किंग और नॉट वर्किंग दोनों तरह की लड़कियाँ आप रिकमेंड कर सकते हो, बट जब आपके पास रिक्वेस्ट आने लग गए तो आपने रियलाइज किया कि यार मेरा जो ट्यूनिंग है वो उन लोगों के साथ ज़्यादा बैठ रहा है जो वर्किंग गर्ल्स हैं, जो लड़कियाँ काम करती हैं। तो फिर से आपने अपना सर्च Query मॉडिफाई किया और आपने बोला कि यार suggest me girls who are working in some profession. तो आप क्या कर रहे हो, आप डेटा में जो भी आपके साथ हो रहा है उसके बेसिस पे आप अपना सर्च को चेंज कर रहे हो, ठीक है। फिर थर्ड आता है मैच। मैच में भी सेम काम होगा। आप मैच बनाने के लिए भी क्या करोगे, मतलब आप जब आपका मैच हो गया उसके बाद आपको कैसे बिहेव करना चाहिए किसी लड़की के साथ, वो भी आपने गलती कर करके सीखा। जब पहली बार मेरा किसी लड़की के साथ मैच हुआ तो मैं बहुत ज़्यादा ही एंथुजियाज्म के साथ बात करता था, तो वो लड़की बोली कि यार guess what, I don't like you. तो मुझे समझ में आया कि अच्छा मे बी मेरे को थोड़ा सा शांत रह के बात करना चाहिए। मैं थोड़ा ज़्यादा शांत रह के बात करने लग गया तो सामने वाला बोलता है कि नहीं यार you are too dull for me. तो फिर आप थोड़ा सा लेवल अप किए, राइट। तो आप लोगों से मिल मिल करके आ, सीख रहे हो कि आपको कैसे बात करना चाहिए। तो यहाँ पर भी आपको सेम काम करना है। ये जो Query वेक्टर बनेगा और ये जो की वेक्टर बनेगा और ये जो वैल्यू वेक्टर बनेगा, ये बनेगा किस चीज के through? With the help of data.
ठीक है, तभी हम इसको अच्छा बना पाएंगे। आई रियली होप ये दोनों आर्ग्यूमेंट्स आप पैरेलली ड्रॉ कर पा रहे हो और समझ पा रहे हो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। ठीक है, अब बस हमें ये डिस्कस करना है कि exactly how we are going to build these three vectors out of our embedding vector with the help of our data. ठीक है, तो वो हम लोग नेक्स्ट डिस्कस करेंगे। तो एक काफी लंबे डिस्कशन के बाद फाइनली हमें ये समझ में आया कि हमें अपने सारे वर्ड्स के जो एम्बेडिंग वेक्टर्स हैं उनको ट्रांसफॉर्म कर देना है into three more vectors. One would be the query vector, the second would be the key vector and the third would be the value vector. तो जैसे अगर हमारे सेंटेंस में, हमारा सेंटेंस था मान लो, अ, मनी बैंक ग्रोज, तो हमें इस फर्स्ट वर्ड का अगर कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग निकालना है तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एम्बेडिंग को पकड़ेंगे और उससे तीन नए वेक्टर्स बनाएंगे। एक होगा Query, एक होगा की और एक होगा वैल्यू। और ये सेम काम हम बैंक के वेक्टर के साथ भी करेंगे और ग्रोज के वेक्टर के साथ भी करेंगे। सो बेसिकली अगर आपके पास तीन वर्ड्स हैं तो आपको three cross three nine new vectors मिल जाएंगे। और फिर आप करोगे क्या, बहुत सिंपल है। आप पहले क्या करते थे, आप पहले ये करते थे, तो जहां जहां पे आपने एम्बेडिंग्स को यूज कर रखा है उसके बदले आप उसका की, Query और वैल्यू कंपोनेंट को यूज करोगे। सो बेसिकली मान लो आप अभी सिर्फ मनी वर्ड का कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग निकालना चाहते हो, तो आप क्या करोगे, आप यहां पर नोटिस करो, आप मनी वर्ड का एम्बेडिंग ना भेज के उसका Query कंपोनेंट भेज रहे हो, ये देखो। सिमिलरली यहाँ पे आप उसका की कंपोनेंट भेज रहे हो, key of bank, key of grows. और फाइनली जब हमें अपने वेट्स मिल जा रहे हैं तो हम उनको मल्टीप्लाई कर रहे हैं विथ आर वैल्यू कंपोनेंट्स। और यही सेम काम हमें तीनों वर्ड्स के लिए करना है। ये देखो, यहाँ पे तीनों जगह पे क्यू मनी है, यहाँ पे तीनों जगह पे क्यू बैंक है और यहाँ पे तीनों जगह पे क्यू ग्रोज है। यहाँ पे तीनों ही जगहों पे के मनी, के बैंक, के ग्रोज है और यहाँ पे तीनों ही जगहों पे V money, V bank, V grows है। ठीक है, यहाँ पर एक वेट मिस हो गया लिखने में, यू कैन अंडरस्टैंड दैट। ठीक है, और इस तरीके से अब हमें हमारा फाइनल कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग मिल रहा है। There is just one final question left, और वो ये है कि हम एक गिवन एम्बेडिंग के अंदर से ये तीनों कंपोनेंट्स या तीनों वेक्टर्स निकालेंगे कैसे, बनाएंगे कैसे। इतना तो हमें पता चल गया है कि हमें डेटा की हेल्प लेनी है, बट फिर भी एक वेक्टर से तीन नए वेक्टर्स कैसे बनते हैं, what is that mathematical operation जो ये काम आपको करके देगा, वो हमें अब डिस्कस करना है। तो अब हमें एक काम करना है कि हमारे पास एक वेक्टर है, मान लो ये हमारा एम्बेडिंग वेक्टर है, और इससे हमें तीन नए वेक्टर्स बनाने हैं। पहला होगा Query वेक्टर, दूसरा होगा की वेक्टर और तीसरा होगा वैल्यू वेक्टर। ठीक है, सवाल बस ये है कि इस गिवन वेक्टर से ये बाकी तीन वेक्टर्स कैसे बनेंगे। तो एक वेक्टर से नया वेक्टर बनाने के बहुत ज़्यादा तरीके नहीं है लीनियर अलजेब्रा में। वेक्टर से नया वेक्टर बनाने का मतलब है या तो नए वेक्टर का मैग्नीट्यूड अलग होगा, मतलब मैं इस वेक्टर को और बढ़ा दूं इसी डायरेक्शन में या फिर और घटा दूं, बेसिकली स्केलिंग ऑपरेशन कर सकता हूं, इससे मुझे नए वेक्टर्स मिलेंगे। और सेकंड है लीनियर ट्रांसफॉर्मेशंस। लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब है कि मैं इस वेक्टर को किसी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करवाऊं, और आपने बेसिक लीनियर अलजेब्रा में पढ़ा है कि जब आप किसी वेक्टर को किसी मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करवाते हो तो वो वेक्टर ट्रांसफॉर्म होके कहीं और चला जाता है, तो बेसिकली उसका मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों चेंज हो जाता है। तो क्लियरली अभी तक हमारा जो डिस्कशन है उससे हमें ये समझ में आ रहा है कि सिर्फ स्केलिंग करने से तो काम नहीं चलेगा, तो ज़्यादा बढ़िया कैंडिडेट है कि हम लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन कराएं। सो हमारे पास ये एक वेक्टर है, ये हमारा एम्बेडिंग वेक्टर है, हमें इससे निकालने हैं तीन नए वेक्टर्स यूजिंग लीनियर ट्रांसफॉर्मेशंस। तो मैं क्या करूंगा, सबसे पहले एक मैट्रिक्स लूंगा और इस वेक्टर का इस मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लिकेशन कराऊंगा और इससे मिल जाएगा मुझे एक न्यू वेक्टर जिसको मैं Query वेक्टर बुला सकता हूं। फिर मैं क्या करूंगा, इसी पुराने वेक्टर को लूँगा और इसको मल्टीप्लाई कराऊँगा एक दूसरे मैट्रिक्स के साथ, और इससे मुझे मिल जाएगा सेकेंड वेक्टर, जिसको मैं की वेक्टर बुलाऊँगा, और फिर अपने ओरिजिनल वेक्टर को मैं मल्टीप्लाई कराऊँगा थर्ड वेक्टर के, I am sorry, third matrix के साथ, और इससे मुझे मेरा थर्ड वेक्टर मिल जाएगा जो कि है मेरा वैल्यू वेक्टर। और इन तीन वेट मैट्रिसेस का हम नाम रख सकते हैं W Q, W K, W V। अब ज़्यादा बड़ा क्वेश्चन ये है कि ये मैट्रिसेस आएँगी कहाँ से, मतलब यहाँ पे क्या नंबर्स होंगे, ये कैसे डिसाइड होगा। सेम विथ दिस मैट्रिक्स, यहाँ पे क्या नंबर्स आएँगे ये कैसे डिसाइड होगा। तो गेस व्हाट, इसका आंसर हमें पता है। डू यू रिमेंबर हमने क्या डिसाइड किया था? हमने डिसाइड किया था कि जब हम ओरिजिनल एम्बेडिंग वेक्टर से ये नए वेक्टर्स बनाएँगे तो हम डेटा की हेल्प से बनाएँगे, राइट right? जो टास्क हम परफॉर्म कर रहे हैं, अगर हम लोग मशीन ट्रांसलेशन का टास्क परफॉर्म कर रहे हैं तो उसका जो डेटा हमें दिया गया है उसके बेसिस पे हमें ये वेक्टर्स जनरेट करने हैं। तो फिर तो काम बहुत सिंपल हो गया, हम डिसाइड नहीं करेंगे कि यहाँ पे क्या नंबर्स आएँगे, ट्रेनिंग प्रोसेस डिसाइड करेगा। So what we will do is we will start with random values, या फिर आप इसको रैंडम वेट्स बुला सकते हो। तो यहाँ पे कुछ भी रैंडम है, यहाँ पे कुछ भी रैंडम है, यहाँ पे भी कुछ भी रैंडम है, ठीक है। अब हमने अपना पहला सेंटेंस भेजा, तो पहले सेंटेंस के लिए कुछ Query वेक्टर्स, कुछ की वेक्टर्स और वैल्यू वेक्टर्स जनरेट हुए। फिर इसके बेसिस पे ट्रांसलेशन हुआ, तो ट्रांसलेशन में कुछ गलती दिखाई दी, तो उस गलती में बैक प्रोपगेशन की वजह से फिर यहाँ पे ये वेट्स चेंज हुए। फिर वेट्स के चेंज होने से फिर अगले सेंटेंस के लिए अलग टाइप से वेक्टर्स बने। सो बेसिकली ये हम बार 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 करते जाएँगे और ट्रेनिंग प्रोसेस की वजह से ये वेट वेक्टर्स ऑटोमेटिकली अपना सही वैल्यू गेन कर लेंगे। So this is the plan. So the plan is very simple. हमें इस एम्बेडिंग वेक्टर से तीन नए वेक्टर्स बनाने हैं।
और एक वेक्टर से नया वेक्टर बनाने का तरीका होता है लीनियर ट्रांसफॉर्मेशन, मतलब उसका मल्टीप्लिकेशन विथ सम मैट्रिक्स। तो हमने ऐसे तीन मैट्रिसेस बनाए, W Q, W K, W V, right. और इनके डॉट प्रोडक्ट से हमें नए वेक्टर्स मिल गए। बट सवाल ये आया कि इन मैट्रिसेस में क्या नंबर डालें। तो हमें नंबर सोचने की जरूरत नहीं है, हमें डेटा के बेसिस पे ट्रांसफॉर्मेशन करना है। तो हम रैंडम वेट्स से इनिशियलाइज करेंगे इन मैट्रिसेस को और फिर ये ट्रेनिंग प्रोसेस का पार्ट बन जाएंगे। तो ट्रेनिंग में जो भी लॉस होगा उसके हिसाब से बैक प्रोपोगेशन होगा और बैक प्रोपोगेशन के हिसाब से यहाँ पे जो नंबर्स है वो अपने आप अपडेट होते जाएंगे। सो इवेंचुअली जब ट्रेनिंग खत्म हो जाएगा, मेरा मॉडल पूरा ट्रेन हो जाएगा, तो इन मैट्रिसेस में भी सबसे सही नंबर्स अवेलेबल होंगे जो इस गिवन वेक्टर से, इस गिवन एम्बेडिंग वेक्टर से बेस्ट Query, की और वैल्यू Vectors जनरेट करने की कैपेबिलिटी रखते होंगे। ठीक है, वन लास्ट थिंग, जो काम आपने एम्बेडिंग ऑफ बैंक के साथ किया है, एग्जैक्टली यही काम आपको बाकी के सारे वर्ड्स के साथ भी करना होगा जो आपके सेंटेंस में है। देखो मैं ये बोलना चाह रहा था, सो यू कैन सी आप तीनों वर्ड्स को ले रहे हो, मनी को भी ले रहे हो, बैंक को भी ले रहे हो, ग्रोस को भी ले रहे हो, तीनों का एम्बेडिंग वेक्टर निकाल रहे हो, e money, e bank, e gross. अब तीनों ही वेक्टर्स से आपको तीन तीन वेक्टर्स चाहिए, Query, की और वैल्यू Vectors. तो आप हर एम्बेडिंग वेक्टर को तीन मैट्रिसेस के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हो। तो ई मनी को डब्ल्यू क्यू के साथ आपने मैट्रिक्स मल्टीप्लाई किया तो आपको क्यू मनी मिल गया, ई मनी को डब्ल्यू के के साथ किया तो के मनी मिल गया, और ई मनी को डब्ल्यू वी के साथ किया तो वी मनी मिल गया। अब ये सेम प्रोसेस आप रिपीट करोगे फॉर बैंक। एक चीज यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि जो मैट्रिक्स आप मनी के लिए यूज कर रहे हो, जो Query मैट्रिक्स, जो की मैट्रिक्स और जो वैल्यू मैट्रिक्स आप मनी के लिए यूज कर रहे हो, exactly same matrix with the same numbers, जो नंबर यहाँ पर है, जो नंबर यहाँ पे है, जो नंबर यहाँ पे, एग्जैक्टली यही नंबर्स रिपीट होंगे फॉर एवरी अदर वर्ड। तो ये वाला W Q is exactly same as ये वाला डब्ल्यू क्यू, ये वाला W Q is exactly same as this W Q, and same for W K and W V. Exact same weight matrices will repeat for every word. और सेम प्रोसेस से हमें क्यू बैंक, के बैंक और वी बैंक मिल गया, फिर हमें क्यू ग्रोस, के ग्रोस और वी ग्रोस मिल गया। तो इन तीन एम्बेडिंग वेक्टर्स से हमने ये nine, uh, Query, key, value Vectors extract कर लिए। और एक बार अगर आपके पास ये तीनों आ गए तो अब आगे का काम आपको पता है, ये रहा आगे का काम जो हमने थोड़ी देर पहले डिस्कस किया। बस आपको ये ऑपरेशन अब कर लेना है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा final. This is the self attention mechanism that we know. आज की डेट में जो Transformers आर्किटेक्चर में जो SelfAttention मैकेनिज्म यूज होता है वो एग्जैक्टली यही होता है। आप सबसे पहले एम्बेडिंग वेक्टर्स से रिस्पेक्टिव Query की वैल्यू वेक्टर्स जनरेट करते हो और फिर Query की वैल्यू वेक्टर्स की हेल्प से ये पूरा प्रोसेस फॉलो करके कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग्स जनरेट करते हो। और ये सब कुछ सिंस डेटा के बेसिस पे हो रहा है तो हमें मिलता है टास्क स्पेसिफिक कॉन्टेक्चुअल एम्बेडिंग, जिसकी तलाश में हम निकले थे। बस अब एक लास्ट चीज और, और वो ये है कि डू यू रिमेंबर हमने अपने फर्स्ट मॉडल की तारीफ में एक बात कही थी कि ये पूरा प्रोसेस पैरेलली हो सकता है। वो बात अभी भी ट्रू है। आपने अब ये जो रिफाइंड SelfAttention मॉडल बनाया है इसके बारे में भी वो बात ट्रू है, ये भी पैरेलली क्रिएट किया जा सकता है और मैं आपको वो करके दिखाता हूँ। सो ये रहा गाइस पूरा का पूरा समराइज्ड मैट्रिक्स ऑपरेशन, अ, हमारे रिफाइंड SelfAttention मॉडल का। सो मैंने क्या किया, सारे के सारे, अ, वर्ड एम्बेडिंग्स को मिला करके एक मैट्रिक्स बना दिया। This is the yellow matrix. और उस येलो मैट्रिक्स का मैं तीन बार मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन करा रहा हूँ, तीन अलग अलग मैट्रिसेस के साथ। पहला मैट्रिक्स है डब्ल्यू क्यू जो हमारा Query मैट्रिक्स है, सेकंड हमारा की मैट्रिक्स और वैल्यू मैट्रिक्स। सो पहले वाले से मल्टीप्लिकेशन करके मुझे मिलता है मेरा कैपिटल क्यू मैट्रिक्स, जहाँ पे मेरे सारे के सारे Query वेक्टर्स हैं for each of the words. Second वाले से मुझे मिलता है कैपिटल के मैट्रिक्स, जहाँ पे मेरे सारे के सारे की वेक्टर्स हैं। और लास्ट वाला मुझे मिलता है कैपिटल वी मैट्रिक्स, जहाँ पे मेरे सारे के सारे वैल्यू वेक्टर्स हैं। अब मुझे क्या करना है, के और क्यू के बीच में मल्टीप्लिकेशन करवाना है, क्योंकि आपने देखा ही था हम ग्रीन और पिंक वाले के बीच में डॉट प्रोडक्ट करा रहे थे, तो वो सेम काम हमें इन दोनों मैट्रिसेस के बीच में करना है। इससे हमें वो सारे के सारे सिमिलैरिटी स्कोर्स मिल जाएंगे जो हमें यहाँ पे मिले, S one one, S one two, S one three, ठीक है। ऑल्सो यहाँ पे मैंने कॉपी पेस्ट किया है तो ये थोड़ा सा गड़बड़ है, यहाँ पे S two one, S two two, S two three होना चाहिए था, सेम यहाँ पे S three one, three two, three three होना चाहिए था, यहाँ पे वाई मनी होना चाहिए था, यहाँ पे वाई बैंक होना चाहिए था, यहाँ पे वाई ग्रोज होना चाहिए था। आई रियली होप अब आपको समझ में आ चुका है तो आप कंफ्यूज नहीं होगे। जो भी है, इन दोनों के प्रोडक्ट से हमें मिला ये वाला मैट्रिक्स, और इस पूरे मैट्रिक्स के ऊपर हमने सॉफ्ट मैक्स लगाया तो हमें मिला ये वापस येलो मैट्रिक्स। अब बस हमें क्या करना है, इसको और इसको, इन दोनों के बीच में हमें मल्टीप्लिकेशन करके वेटेड सम करवा देना है, जिससे हमें फाइनली मिल जाएगा ये वाला। So the good part about this entire operation is कि आपके पास आपके सेंटेंस में तीन वर्ड्स हो या तीन हज़ार वर्ड्स हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप ये पूरा काम पैरेलली एक साथ भी कर सकते हो, uh, with the help of G P Us. तो विद दैट हम कंप्लीट करते हैं हमारा जो स्टडी था SelfAttention मॉडल का। अभी भी कुछ चीज़ें बची हुई हैं, वो हम आगे डिस्कस करेंगे। बट हमने यहाँ पर स्क्रैच से, फर्स्ट प्रिंसिपल से, इन अ वे खुद से इन्वेंट किया एक SelfAttention मैकेनिज्म, ठीक है। तो I really hope you enjoyed this.
So that was the video guys. I really really hope कि मेरी ये चौदह दिनों की मेहनत काम आई और SelfAttention जो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट अनइंट्यूटिव टॉपिक माना जाता है वो आपको समझ में आ गया, क्योंकि अगर आपको SelfAttention समझ में आ गया तो बहुत सॉलिड चांसेस हैं कि आपको ट्रांसफॉर्मर समझ में आ जाएगा, और अगर आपको ट्रांसफॉर्मर समझ में आ गया फिर तो क्या ही कहना, ठीक है। सो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ आप इसको लाइक करना और उन लोगों के साथ शेयर करना जो स्ट्रगल कर रहे हैं SelfAttention मैकेनिज्म कैसे काम करता है ये समझने में। तो that's it from my side, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय।